हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब? I hope कि आप सब बहुत अच्छे होंगे। दोस्तों, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से आपके अपने चैनल Rekha's Beauty World में। दोस्तों, मैं आप लोगों को इस चैनल पर करवा रही हूँ फुल प्रोफेशनल beautician का कोर्स, जिसमें मैं आपको skin, makeup and hair तीनों चीजों की प्रॉपर पूरी नॉलेज दे रही हूँ थ्योरी एंड डेमो के साथ। तो दोस्तों, मैंने आप लोगों को स्किन में अरोमा थेरेपी का टॉपिक स्टार्ट करवाया था। अरोमा थेरेपी की पूरी थ्योरी मैंने इन डिटेल आप लोगों को दे चुकी हूँ। मैं सात वीडियोस अरोमा थेरेपी के टॉपिक पे दे चुकी हूँ, जिसमें मैंने आपको अरोमा थेरेपी के बारे में इन डिटेल बताया, Essential oils सारे करवाए मैंने आप लोगों को एंड कैरियर ऑयल्स के बारे में भी बताया। तो उन सभी वीडियोस का लिंक है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, आप सारे वीडियोस जरूर देख लीजिएगा अरोमा थेरेपी के टॉपिक को पूरा करने के लिए एंड थ्योरी को नोट करने के लिए। एंड दोस्तों, अरोमा थेरेपी का आज लास्ट वीडियो है जिसमें मैं आप लोगों को बताऊंगी precautions in using essential oils. Essential oils को यूज करते टाइम हमें क्या-क्या सावधानियां बरतनी चाहिए, जो कि जानना बहुत ही जरूरी है Essential oil को यूज करने से पहले। तो चलिए आज का वीडियो स्टार्ट करते हैं। स्टार्ट करने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है कि वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा और अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा, ताकि आपको मेरे आने वाले सारे वीडियोस की नोटिफिकेशन मिलते रहेंगे और आपको कोई भी वीडियो मिस नहीं होगा। तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का video. In using essential oil. Essential oil को यूज करते टाइम हमें क्या-क्या सावधानियां बरतनी चाहिए, किन-किन बातों का ध्यान रखना चाहिए, जो कि बहुत ही जरूरी है। एज अ ब्यूटी थेरेपिस्ट आपको इस चीज की नॉलेज जरूर होनी चाहिए। अरोमा थेरेपी की आपको पूरी नॉलेज है, Essential oil की पूरी नॉलेज है, तो आप लोगों को इन बातों का भी ध्यान रखना है कि क्या सावधानियां आपको बरतनी है Essential oil का यूज करने से पहले। ठीक है, तो फर्स्ट है हमारा essential oil are highly concentrated substance. जो Essential oil होते हैं वो बहुत ही हाईली कंसंट्रेटेड सब्सटेंस होते हैं, मतलब जो Essential oil होते हैं वो बहुत ही प्योर फॉर्म में मिलता है, बहुत ही फाइन सब्सटेंस होता है। तो जब हम Essential oil का यूज करते हैं तो हमें उसे यूज करते टाइम बहुत ही केयरफुली उसे यूज, यूज करना है, बहुत सावधानी से उसे यूज करना है। हम कोई भी Essential oil अगर यूज करने जा रहे हैं तो उस Essential oil की पहले हमें पूरी नॉलेज होनी चाहिए, ठीक है, कि कैसे हमें उसे यूज करना है, कौन सी स्किन के लिए कौन सा Essential oil जाएगा, कितनी क्वांटिटी हमें यूज करनी है, किस वे में हमें उसे यूज करना है। ये सारी चीजें मैं आपको जो लास्ट वीडियो सेवन वीडियोस मैंने दी है आपको, उनमें मैंने बताया है, तो आप प्लीज वो सारी वीडियोस देख लीजिएगा, तभी आपका ये टॉपिक कंप्लीट हो पाएगा। तो उन सारी चीजों की हमें नॉलेज होनी चाहिए पहले, तभी हमें यूज करना है Essential oil. ऐसा नहीं है कि आपको नॉलेज है नहीं, है नहीं और आपने Essential oil खरीदा और डायरेक्ट उसे अपनी स्किन पर यूज कर लिया। ऐसा करने से आपको उसके हार्मफुल रिजल्ट भी मिल सकते हैं। तो पूरा ध्यान से केयरफुली हमें उसका यूज करना है, ठीक है। नेक्स्ट है दोस्तों, Never take essential oils internally. कभी भी हमें Essential oils को इंटरनली इंटेक नहीं करना है, हमें Essential oils को एक्सटर्नली बाहर से स्किन पर लगाने के लिए ही यूज करना है। जब तक आपको प्रोफेशनली प्रिस्क्राइब, किसी ने प्रोफेशनल लेवल पर प्रिस्क्राइब नहीं किया है, तब तक आपको किसी भी हालत में उनको इंटरनली नहीं लेना है, सिर्फ एक्सटर्नली यूज के लिए इस्तेमाल करना है, ठीक है। तो बात का जो ध्यान रखना है आपको, जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है, कि Essential oil को कभी भी डायरेक्ट फॉर्म में यूज नहीं करना है। जैसे आपने Essential oil लिया और डायरेक्ट उसे आप स्किन पर अप्लाई कर दिया, नो, अगर आप ऐसा करेंगे तो आपकी स्किन बर्न हो सकती है। तो उसे हमेशा आपको डाइल्यूट करके यूज करना है, पतला करके यूज करना है। जैसे मैंने आपको बताया बहुत ही फाइन सब्सटेंस होते हैं, बहुत ही प्योर फॉर्म में मिलते हैं, तो आपको इसे डायरेक्ट यूज नहीं करना है, उसको डाइल्यूटेड फॉर्म में यूज करना है, जो कि मैं आप लोगों को बता चुकी हूँ कि कैसे डाइल्यूट करना है, किन किन ऑयल्स के साथ उसको मिक्स करके आपको यूज करना है, ठीक है। और जो उसका रेट है, रिकमेंडेड रेट है थ्री टू सिक्स है। इससे ज्यादा आपको कोई एक थेरेपी, जैसे आपको फेशियल करना है, ठीक है, तो फेशियल में आपको सिक्स से ज्यादा ड्रॉप्स यूज नहीं करनी है, ठीक है। आप ऐसा मत सोचिएगा कि मैं अगर टेन ड्रॉप यूज कर लेती हूँ Essential oil की तो मुझे एक्स्ट्रा ग्लो मिल जाएगा, एक्स्ट्रा चमक आ जाएगी मेरे स्किन में, ऐसा बिल्कुल भी नहीं होगा। सिक्स ड्रॉप इनफ है, इससे ऊपर आपको नहीं जाना है, ठीक है। दोस्तों एक ही Essential oil का यूज एक ही टाइम में एक या दो हफ्तों से ज्यादा हमें नहीं करना चाहिए, ठीक है। नेक्स्ट है दोस्तों, हमें it is not made for sensitive skin. Essential oil sensitive skin के लिए नहीं है, क्योंकि कुछ लोगों की जो स्किन होती है बहुत ही ज्यादा सेंसिटिव होती है, उसे उन्हें नॉर्मल किसी प्रोडक्ट से भी सेंसिटिविटी हो जाती है, कोई नॉर्मल क्रीम भी वो अप्लाई करते हैं अपनी स्किन पर तो उनको एलर्जी हो जाती है। तो इसीलिए आपको अवॉइड करना है सेंसिटिव स्किन पर Essential oil यूज करने से। अगर यूज करना चाहते हैं तो पहले आप अच्छे से क्लाइंट काउंसलिंग कर लीजिए कि कोई Essential oil उन्होंने यूज किया है तो उसे सेंसिटिविटी तो नहीं है, उन्हें किसी प्रोडक्ट से सेंसिटिविटी तो नहीं है। अच्छे से आपको क्लाइंट काउंसलिंग करनी है, देन पैच टेस्ट करना है और उसके बाद ही आपको यूज करना है। तो इस तरह से बहुत ही केयरफुली सेंसिटिव स्किन पर आपको यूज करना है, अदरवाइज सेंसिटिव स्किन पर Essential oil को यूज करना आप अवॉइड कीजिएगा। तो थेरेपिस्ट को कॉफी बीन्स अपने पास रखनी चाहिए। जो थेरेपिस्ट होता है उसके पास कॉफी बीन्स हमेशा अवेलेबल होने चाहिए। क्यों? क्योंकि आ, कुछ Essential oils जो होते हैं क्लाइंट्स को सूट नहीं किया, आपने कोई Essential oil यूज किया, क्लाइंट को सूट नहीं किया, तो उसके इफेक्ट को कम करने के लिए आपके पास कॉफी बीन्स हमेशा अवेलेबल होना चाहिए, ठीक है। दोस्तों हमारा we can use only four to six drop in whole procedure. हमारा जो फेशियल का पूरा प्रोसीजर होगा उसमें हमें सिर्फ चार से छह ड्रॉप ही यूज करनी है। ये मैं आप लोगों को बता चुकी हूँ, पूरी थ्योरी में मैंने आप लोगों को बताया, तो इस चीज का बहुत ही ध्यान रखना है आपको। चार से छह ड्रॉप ही आपको यूज करनी है, उससे ज्यादा यूज नहीं करनी है। ये फोर टू सिक्स जो ड्रॉप है उसे किस तरह से यूज करनी है, किस किस टाइम पर यूज करनी है, ये मैंने आपको बता रखा है। अरोमा थेरेपी का मैंने आपको फेशियल की थ्योरी भी दे रखी है, उसमें भी मैंने आप लोगों को बताया है कि ये जो फोर टू सिक्स ड्रॉप आपको अरोमा फेशियल्स में यूज करनी है Essential oils की, वो किस तरह से यूज करनी है, तो आप देख लीजिएगा। I think मैंने आप लोगों को डेमो भी दिया हुआ है अरोमा थेरेपी का, तो उसमें भी मैंने आपको Essential oil को यूज करना बताया है। उन सारी वीडियोस का लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगी, आप जरूर देख लीजिएगा। और मैं चैनल पर प्लेलिस्ट बना रखी है तो उसमें भी आपको सारे वीडियोस मिल जाएंगे। एंड दोस्तों, जब आप Essential oil यूज करते हैं, जैसे आपने Aroma facial लिया है, Essential oil यूज किया है, तो आपको कुछ घंटों तक अपने फेस को वॉश नहीं करना है। body massage लिया है तो आपको बाथ नहीं लेना है, ताकि जो आपने Essential oil यूज किया है उसका पूरा इफेक्टिव रिजल्ट आपको मिल सके, पूरा अच्छे से वो आपकी स्किन में पेनिट्रेट हो सके। तो इसलिए आपको क्या करना है, वॉश नहीं करना है, ठीक है। नेक्स्ट पॉइंट है दोस्तों, don't give aroma facial during pregnancy in this condition. Aroma facial क्योंकि हम उसमें Essential oil का यूज करते हैं तो आपको वो प्रेगनेंसी के टाइम पर नहीं करना है, ठीक है। Patch test is very important in aroma facial. मैं आप लोगों को बता चुकी हूँ कि पैच टेस्ट बहुत ही जरूरी है अरोमा फेशियल्स में, अरोमा थेरेपी में, क्योंकि हम उसमें यूज करते हैं Essential oil. तो पैच टेस्ट आपको जरूर करना है, उसके बाद ही आपको स्टार्ट करना है। उससे पता चल जाएगा आपको कि क्लाइंट को वो सूट कर भी रहा है या नहीं कर रहा है, ठीक है। तो Essential oils को बच्चों की पहुंच से हमें दूर रखना चाहिए ताकि उनको कोई हार्म ना हो। नेक्स्ट है दोस्तों, प्लास्टिक कंटेनर में हमें इसे स्टोर नहीं करना चाहिए। जो Essential oils होते हैं हमेशा कांच की बोतल में आपको स्टोर करना चाहिए और आपको कांच की बोतल में ही वो मिलता है, प्लास्टिक के कंटेनर में आपको उसे स्टोर नहीं करना चाहिए। एंड दोस्तों, avoid sun exposure for a few hours after using citrus oil. अगर आपने सिट्रस ऑयल्स को यूज किया है तो फिर आपको कुछ घंटों तक धूप की रोशनी में नहीं जाना चाहिए, अपनी स्किन को प्रोटेक्ट करके रखना चाहिए सनलाइट से, ठीक है। वैसे तो अगर आपने कोई नॉर्मल फेशियल लिया है, Aroma facial लिया है, नॉर्मल फेशियल लिया है, तब भी आपको धूप की रोशनी में नहीं जाना चाहिए, क्योंकि उसका जो रिजल्ट होता है फिर वो खत्म ही हो जाता है, आधा हो जाता है, पूरा खत्म ही हो जाता है। इसलिए आपको कभी भी आपने फेशियल लिया है तो आपको सनलाइट में डायरेक्ट नहीं जाना चाहिए। जाना भी पड़ रहा है तो आपको पूरा फेस को अच्छे से कवर करके जाना चाहिए ताकि हमारा जो फेस है वो सनलाइट के डायरेक्ट कांटेक्ट में ना आए। तो इस चीज का आपको ध्यान रखना है। तो ये सारी चीजें थी जो आप लोगों को Essential oils को यूज करते टाइम ध्यान में रखनी है, माइंड में रखनी है, तभी आपको यूज करना है। अच्छे से पहले उसकी स्टडी करनी है, उसके बारे में जानना है किस तरह से हमें यूज करना है, तो उसके बाद ही आपको प्रोफेशनली उसको यूज करना है ताकि आपको बेस्ट रिजल्ट मिल सके।
आई होप दोस्तों कि आज का वीडियो आपको नॉलेजेबल लगा होगा। अरोमा थेरेपी का ये आज लास्ट वीडियो था, मैंने अरोमा थेरेपी का टॉपिक आप लोगों को कंप्लीट करा दिया। अगर आपने अभी तक वो वीडियोस नहीं देखी हैं तो प्लीज सारी वीडियोस को देख लीजिएगा, लिंक है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में एंड चैनल पर भी आपको सारी वीडियोस मिल जाएंगी। मैंने और भी बहुत सारे beautician कोर्स से related videos theory and demo के अपलोड किए हुए हैं, तो आप लोग वो वीडियोस भी जरूर देख लीजिएगा। आज का वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज वीडियो को लाइक जरूर कर दीजिएगा, शेयर जरूर कर दीजिएगा अपने फ्रेंड्स के साथ एंड मुझे कमेंट करके भी जरूर बताइएगा कि आज का वीडियो आपको कैसा लगा। एंड दोस्तों चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि अगर आप वीडियोस देखते हैं तो प्लीज चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिए, फिर आपको मेरे वीडियोस ढूंढने नहीं पड़ेंगे, आपके पास अपने आप मेरे वीडियोस का नोटिफिकेशन पहुंच जाएगा जब भी मैं कोई न्यू वीडियो अपलोड करूंगी। पास ही बने बेल आइकन को जरूर प्रेस कर लीजिएगा, उसके लिए तभी नोटिफिकेशन पहुंच पाएगा। थैंक यू सो मच पूरा वीडियोस देखने के लिए। तो चलिए दोस्तों जल्दी मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में, तब तक ख्याल रखिए अपना और अपनों का, और यूं ही अपना प्यार मेरे साथ बनाए रखिएगा। Take care, thanks for watching, love you all, bye bye.